समाचार जे अत्यारे सामे आवी रहा चे कॉंग्रेस ना भुतपुर्व प्रमुख सोनिया गांधी के जे कॉंग्रेस परिवार ना मुखिया पन कहवाई से और जे सोनिया गांधी द्वरा संकेत आप्वा मा आवे चे के कदाच तेयो राजनाइतिक जीवन माथी सन्यास लई लै शे और कई दित्या संकेत मलया चे सवुथी पेला ये सामड़ो सोनिया गांधी जे करू एमाधी जा संकेत मलया चे I had the honor of taking office as president for the first time in 1998. Over these 25 years, our party has seen times of high achievement as well as deep disappointment. The support, goodwill, and understanding of each one of you and all the Congress Party workers throughout the country has given us all strength. Our victories in 2004 and 2009, along with the able leadership of Dr. Manmohan Singh Ji, gave me personal satisfaction. But what gratifies me most is that my innings could conclude with the Bharat Joroyatra. Prime Minister Modi and the BJP RSS regime has relentlessly captured and subverted every single institution. It ruthlessly silenced any voice of opposition. It has caused economic ruin by favoring a few chosen businessmen at the expense of all others and of the people, of ordinary people. Thank you. अज़े जए आवरा अज़े कारन चे किस बीजू कोई कारन चे अज़े यादों पास ही दिजानी है. और किस तरह से उन्होंने काम किया देश की हित में और इन सब बातों को कहते भी यह कहा कि भारत जोड़ो यात्रा के साथ ही उनकी इनिंग भी एक तरह से समाप्त हो गए लेकिन इस गोश्रा के साथ ही Congress Party में खुद एक खल्चल मचे भी है Congress Party के दो तरह के बयान आ रहा है हला कि आजकारी के बयान नहीं है कुछ Congress कारिकरता हूँ या नेताओं का ये कहना है कि किसी भी राज्जतिक ब्यक्ति का कैरियर जो है वो अंत नहीं होता तो कुछ लोगों का ये कहना है कि जिस कॉंटेस्ट में सोनिय गांधी ने बात की है उस कॉंटेस्ट में इसको समझा नहीं गया है बलकि इसको इस्तीपा माल लिया गया है लेकिन सुनिया गांदी ने असपश्ट तौर पे कहा कि उनके लंबे जो प्राराज्टी का कैरियर है या उनका जो जीवन है जिस अधिक्तिया में कॉंग्रेस पार्टी आगे बढ़ी है उसका एक तरह से भारत जुड़ो पदियात्रा के साथ एक तरह से समापन हो चुका है लेकिन इसको लेकर के तमाम सारे कयास लग रहे हैं यहां तक यह भी कहा जा रहा है कि अगला जो चुनाओ है राइबरील से सोनिया गांधी नहीं लड़ेंगे लेकिन अभी कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से आधिकारिक बयान आना बाकी है लेकिन अमुवन ये संकेत मान के चला जा रहा है कि सोनिया गांधी ने कॉंग्रेसी कार करताओं को ये संकेत दे दिया है कि उनका राज्टी केरियर का अंत हो चुका है और आप पार्टी आगे जो भी लीडर आएंगे उनकी जिम्मदारी में आगे बढ़ेगे सन्यासनी जाहरात करीचे तेना उगर भारतिये जंता पार्टी माथी पर प्रतिक्रियावीचे रवीशंकर प्रसादे शू कहुँ पहला है जो लिए अभी भी नेन्द मोजी सरकार के खिलाफ अनरगल आरोग सारे संस्थानों पर गब्जा कर रखा है डेश में विकास नहीं हो रहा है अजीब रगाती बाते कही गई अगर देश की जंता कॉंग्रेस को वोट नहीं देती है तो सोनिया जी संस्थाओं में इसे जंता उप गई है कॉंग्रेस पार्टी के गिरावट का अपर पड़ा कारण यह है कि वहां प्रश्टाचार था वहां कदाचार था वहां कुशाशन था वहां लूट थी इसे जंता उप गई है कॉंग्रेस ना एक एक कार्यकर जीह है के सोनिया जादी राज कारण में अने कार्यकर ऊपर थेलें आसीरात बन्या रहे जारे कॉंग्रेस पारत जोड़ो यात्रा पची मक्कम ताती सम ग्रा देश नी अंदर प्रसली रही छे आने कॉंग्रेस नी वीचार दाड़ा जन जन सुदी पॉंची रही चे तरे सोनिया गादी जी एजे एंणना अभीपाषण नी अंदर कही हो चे एंणा पाबते समक्रा कॉंग्रेस जन एक दम एने थी स्विकार नथी करतों आने कॉंग्रेस जन इचे चे कि सोनिया गादी जी राजकारण मांने कॉंग्रेस नी अंदर बन्या रहे सुपर सेटरडे मां जुवा मलिव बिहार मां फरीथी जंगल राज शरू थायूँचे एवो अमिच्छा द्वारा केवा मां आविव पीएम बन्वाना सपना जो रहेला नितीश ने जनता ओडखी गेई होवा नूपन तेमने कायू पूर्णिया मां साथ पार्टी ना महागडबंदन नी आजे रेली पढ़ी हो जाई और रेली मां नितीश कुमारे ग्रू मंत्री पर जुरदार पलट वार पढ़ करया अब जीवन भर आप लोगों के हित में हम काम करेंगे व्यक्तिकत रूप से मेरी कोई क्वाइस नहीं है मेरी एक ही क्वाइस है कि देश आगे बढ़े और देश को आगे बढ़ाना है असमाज में एकता और एक जुठता पैदा करना है तो आपको बीजेपी से मुक्ति कराना पड़ेगा अरे बिहार में तो हम लोग एक जुट हैं लोग सवाका चुना हो गया तब बिहार में उनको कुछ नहीं भिटाने वाला है इसा मत चिंता करिए लेकिन इसी तरह से सब्दगह कर लीजिए गा तो बाखी सब्दगह भी यही नतीजह आएगा नितीज बाबू भी ऐसे व्यक्ति है कि हर तीन साल में उनको प्रधान मंत्री का स्वपना आता है हर तीन साल में नितीज बाबू बहुत साल तक आयरम गयरम कर लिए अब भाजपा के लिए आपके लिए भाजपा के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दियेगा इंगरलाज लाने वाले लालू के नेत्रुतों में नितिश्जी बिहार का कल्यान नहीं कर सकते। मैं आज आपको कहने आए अब समय आगाया है भारतिय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमतियां सरकार बनानी है और इसकी शुरुआत दोजार चौबीस के करनी है। कि पस्तिम चंपारन वालों बताओ चौबीस में सभी की सभी सीटों पर भारतिय जनता पार्टी को जिताओंगे क्या अरे ऐसे आवाद नहीं चलता मोदी जी तक आवाद जाना चाहिए बोलिए चौबीस में सभी सीटों पर भारतिय जनता पार्टी को जिताएंगे क्या मोद जो जंगल राज राज्य से विविन पार्टियों ने फोन करके हमको धन्यवाद दिया और उसको कहा साथ एक जुठो करके आगे चलें तो इसके लिए तो हम लोग प्रियास कर रहे हैं तो यहां तब ठाली वेट कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी का जितना जल्दी आप लोग प्रै कर लीजिएगा आप जान लीजिए दोहजार चौविस का जब चुनाव होगा चाहिए इतना घूमें सो सीट भी नहीं को देश में मिलेगा यह जान लीजिए अने एनी साथेज लोको उपर एक बीजो भाई तोडाई रहोचे अने एचे द्रूजिती धरानो आम तो तुर्की सिर्या मा अपने जोयू के केवी वर्षनी शरुवात नी अंदर जखाना खराबी थाई साथी भायंकर तबाही माथी अत्यारे पसार थही राया चे बनने देश पन आज डर गुजरात मा पन एक जग्याए अनुभवाई रहोचे अने गुजरात नी अंदर भुधरा द्रूजी रही चे अम्रेली नी अंदर सिस्मोलाजीकल डिपार्टमेंट ना जणावा अनुशार 400 दिवधारे आजका अनुभवाई चुक्या चे अकरे शू कारण चे शू परिस्थिती चे तेया अगण तमाम वस्तुओ जानिये तमाम विगतो हीरेन रावल पासे दी हीरेन जो सौराशनी अंदर भुकंपना आजकाओ जे देखाई नहीं आशे न खास अम्रेली आसपास मा गत बे वरस्ती एटले के 2021 थी भुकंपना आजकाओ न्याना मोटा प्रवाण मा आवानी शरुवाद थे शे 2021 थी आजनी तारी सुधी मा लगबग 400 जेटला आजकाओ छे अम्रेली आने आसपास ना विश्तार्नी अंदर अनुभवाया छे सामानरी ते 2.1 नी तिवरता सुधी ना आजकाओ छे ते आवताहता प्रंतु चल्ला एक अठवाडिया थी तरन करता वदू 3.4 सुधी नी तिवरताना भुकम्ऩ ना आजकाओ छे ते अनुभवाया छे एने स्वाभाविक रिते आ भुकम्ऩ ना आजका त्या मोटी तिवरता होँवाना काराने अनुभवाय छे प्रंतु स्रिस्मोलजी डिपांटमेंटनू कहवू छे का आखा विस्तार्नी अंदल अलगलग प्रकारना टेस्ट करवा मा आवया छे सर्वे करवा मा आवया छे मा सिधी रिते कोई मोटू जोखम अत्यारे हाल नथी देखाई रहीू कारण के एवी कोई मोटी प्लेट पना आविस्तार्नी अंदर नथी जम कच अने बनासकाठा पाटना विस्तार्नी अंदर जे प्लेटों छे ए सतत हलती रहती वोए छे न एना कारण ए विस्तार्मा भूकम पावे छे परन्तु आ विस्तार्मा एवी कोई जी शक्यता त्यारे काडवामा आविशेमा एकज वखत चार करता वदू तेवरतानो भूकम्प लगभग 1925 नी आसपास आ विस्तार नी अंदर आवे होतो आ वर्सा आज जत्यारे हाल जे भूकम्प आवी रहे हो छे अतिवरुष्टी प्रकारनी जे स्थिती हती अम्रेली अने आसपास ना जिल्लावनी अंदर अतिवरुष्टी ना कारणे पाणी भूघर जड उन्चा आवे आचे ने पेटान मा गईू होवा ना कारणे जे एनरजी रिलिस्ताये छे एना कारणे आ प्रकारे ना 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 भूकम्प आणी जेटका आवे होवा नू तारर अतियारे हाल लगावा मा आवी रहेुष्ट है लोको माटे चिनतानों कोई विषय नथी परन्तु नाना ना जे भूकम्प आणी जे लोगावा मा जे प्लस बे हजार एक नो ए मंजर पन हजी आपना मन मस्तिक्षकनी अंदर कैद छे कि अमदावाद अने कच्छनी अंदर शू हालत थाई अती अने 400 थी वधारे आजका आव्या चे भांच जो के एमा पांच आजका तार चार नी उपर नी तीवरताना रिक्टर स्केल पर नौन धायला वहाँ का जो रॉक्स हैं काफी फ्रेक्चर्ड हैं और लगबग 25 किलोमेटर के नीचे एक प्लूटोनिक बॉड़ी है जिसको हम कहते हैं उसमें से कुछ फ्यूम्स कभी निकलते हैं तो फ्रेक्चर्स में कभी-कभी जाते हैं तो उससे क्या होता कि अगर आपका एरिया जो पर है या कुछ है तो थोड़ा सा भी उसमें कुछ लोडिंग दोगे किसी भी रीजन से टेक्टोनिक लोडिंग हो सकती है हाइड्रोलोजिकल लोडिंग हो सकती तो छोटे-मोटे अर्थ्वेट साते हैं अने आगल वात करवी शे डबल सीजन चाली रही शे आम तो हवामान विभागनू केवू जे के वही उनालो पहली मार्च थी शरू थाई जशे फेब्रुवारी नी साथे शी आलो पन अधिकारी क्रिते विदाई ले शे पन त्यांसुदी अजी त्रोंचार दिवस बेवड अने डबल सीजन ना कारणे होस्पिटलों मा शुहाल आयूशी पसिती जानी है बिलकुल नुपूर जे रेते अत्यारे हाल सतत रोग चारों वकरी रायोचे बेवडी रूतूना कारणे लोकों हाल बीमारी शप्राई राया चे अने गरे गरे हाल बीमारी ना खाटला चे ते जोवां मडी राया चे वाइडल इन्फेक्शन ना कारणे अत्यारे लोकों सवती वदू बीमार पड़ी राया चे जे मा एक सबतानी अंदर वीस हजारती पर वदू दर्दियो नौधा आया चे जमदावादनी सिविल होस्पिटल नी अंदर ओपीडी मा त्रहन हजारती पर वदू दर्दियों सारवाल लई राया चे लिटलूज नाई परन्तू वाइडल इन्फेक्शन ने साथे पाने जनी रोक चारों छे ते पर सतत वदी रायो चे जमा सिविल होस्पिटल नी अंदर पन ओरी थी बाड़कों छे ते असरग्रस थाई राया चे ओरी मा ते ओरी थाई होई तेना माटे विशेश स्पेशल वोर्ड चे ते पन शरू करवा मा आवे हो चे ले जामनगर नी अंदर ओरी ना केसो सतत वदी राया चे बिजी वाजू अमदवास शेर नी अंद वाइरल इंफेक्शन ना काराने लोको हाल बीमारी मा सप्ड़ाई राया चे तो पोलीस लोकों ना रक्षन माटे होई छे अने पोलीस सामाने ते गुने गारो अथवा आरोपी ओ सामे फरियाद नौनती होई छे पर जो पोलीस पर फरियाद थाई अने एपन गुजरात मा नहीं अन्या कोई राज्ये मां तो नवाई नो पार ना रहे स्वाभावी करिते अखरे शू बनियुशे आजम साले पासे ती जानिये आजम अनुपर आखो मामलो जे चे चे सूरत पोलीस ती शरू थाई चाने उत्तर पोलीस जेचे तया आवी ने पुरू थाई चे मतोरी वाचे के साइबर क्राइम हेटर एक सूरत साइबर क्राइम मा एक फरियाद नोदावा मावी है ती लाखोर रुपया नी छेतर विटी नो मा परियाद करीने सूरत लावी हाती त्यार बाद आःज़ भी पतनी कोट शे तीना अंदर एक फरियाद करीया थी यह यह फरियाद कोट ना आदेस ना मुझभ उत्तर परना प्ली स्टेसन ना करमचारी चे प्रूस चार करमचारी विरओ अपरन फर्याइद नो दी लिली चे आज समगरमा हमने सूरत पुली से बचाओ कराऊ चे के अमें आरोपी ने पकड़वा गया था ना के अपरन करवा गया था हमारा पाती जिफपन पुरावा चे हमें ने जुडिशिल कस्टिडी करऊ चे तमाम कागाड़ी अलेना हमें उत्तर पतेशनी कोर्ट में हाजर था सो अन्या फरिया द्रत कराऊ सो जी बिलकुल अने आगर वाद करवी चे व्याज खोरोना विश्चक्र ने खतम करवा माटे गुरू विभाग कटी बद्ध होई तेम हरुष्य संगवी वारम वार कही चुक्या से गुरू राज जे मंत्री अने मुख्य मंत्री द्वारा हमें नवतर प्रयोग हाद दर्वा मा आवे हो चे त्यारे जे दावो करवा मा आवी रहो चे ए प्रमाने तो व्याज खोरो उपर सकंजो कस्वा मा आवी रहो चे पान हावे व्याज खोरोना चक्कर मा थी मुक्त करावा करण के जे नाना वैपारी हो चे एमने पैसा जोईता पचाववा एक नवतर प्रयोग हाद दर्वा मावी एक नवी हांकल करवा मावी जो राज्यन इंदर शूचे जिगनेश पासे दी जानी है जिगनेश प्रधान मंतरी नी योजना होचे ते हेठळ ब्यांक ना कर्मचारियो द्वारा साथे पोलीस औने कॉर्पोरेशन ना अधिकारियो साथे मड़ी अने आवा स्ट्रीट वेंडरोंने लोन अपफा मावी छे आजे 4,000 बस्सों करता वधू जे स्ट्रीट वेंडर अने फेरिया हो छे तेमने लोन अपफा मावी अने कईश काए कि जे आजनों जे लोन नो मेड़ो होतो तेना अंदर अंदाजीत 12,000 करता वजू फॉम भराया अने अगर जे वात करवी छे ए वात हवे कोई नवाई नी वात न थी रही कारण के एक तरफ उनालों आकरो बनवाना एंधान से बिजी तरफ पानी नी कदाच खेचा खेच पन था ही शके अने आब धानी वच्चे पानी नो वेड़फाट थवो एक कोई नवी वस्तु गुजरात मा नती रही क्याक कैनाल तूर्ती होई क्याक गाबडा पढता होई तो क्याक ओवरफलो थती होई क्याक पाइपलाइन लिकेज थती होई वदू आवीज गटना सामें आवीजे ब्रश्टाचार ना गाबडा अने अनघट तंतर द्वारा कराती बेदर कारी बदूत सामें आवी उचे शूचे निकुल पासे दी जानी है खेड़ुतोना केतरो आवेलाहता त्यागरा पानी गुसी चुके उतु जनाकारने तमाको साहितनों जे पाक्स चे ते नस्र थायोचे खेड़ुतोने मुटू नुकसान चे ते वेटवानों वारो आवयोचे वाराम वार क्यानल मां घाबडा परवा क्यानल ओल्फरो थावी सरकारी अधिकारी ओछे ते सुतार आवयोचे ने खेड़ुतोने लाखोना नुकसान वेटवानों वारो आवतो होईचे तो पानी बचे तो कदा चुनाला मां खेचा खेच न पड़ थाए खेर सुरत नी के जया समाज मां एक उदाहरन बैसारवा मां आवयोचे सासु ससराई माबाप तरीके नो धरम अने फरज निभावया चे शूँछे किन नरी पास से ती जानिये बिल्कुल नो पूर सामाने जे खेवा मां आवतो है शे के वहने दिकरी बनावी ने घरे लावये शे परणतु साचे ज वहने दिकरी बनावी ने या विदाए आपामा आवी शे सुरतनी वाद चे, सुरतना जे छेवाडानू गाम चे मोटी वेड, तेनी अंदर एक सासु सस्राय पुता नी जे विद्वा वव हती, तेना लगन कराव्यानू सामय आवे रहुशे, तेमना पुत्रनू अकाड़े अवसान थाएगा, वह तु लगना ने बहु वधार समय इने एक मोटू उदाहरन दुनिया ने आपे उशे, वर्नूम मा तेरे समय थाओ शे आपना ती विदायले वानू, नमस्कार।